Hello traders and welcome to the studio. आज काफ़ी दिन के बाद हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया। बाकी ऐसे छोटे मोटे ट्रेड्स हम कर रहे थे because तीन या चार दिन से बाहर की तरफ ही हैं, कुछ ट्रैवल के सिलसिले में फैमिली के साथ बाहर ही हैं। तो आज भी हमने जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, एग्जीक्यूशन के बाद में वीडियो हम छोटा सा रिकॉर्ड करें आप लोगों के लिए। एंड जिंदल स्टील का ट्रेड था और जिंदल स्टील में अभी डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग देखेंगे डिक्रीजिंग लोज के अकॉर्डिंग जिंदल स्टील को हमने बाई किया था। इसके सारे level stop loss, entry target, एक एक चीज़ के ऊपर डिस्कशन करेंगे। एंड मेन पॉइंट जो होगा आज के लिए, हम लोग support और रेजिस्टेंस कई बार ऐसे होते हैं कि हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, बट एक्चुअली वो कौन से एरियाज है जो सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस एक्चुअली मार्केट में वर्क कर सकते हैं या जिनके ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए, फिर जहाँ से हम लोगों को रीडिंग्स को आगे की तरफ बढ़ाना चाहिए। आप डेली टाइम फ्रेम पर देखो जिंदल स्टील को, यहाँ पर देखिए गैप अप किया, गैप डाउन किया था, यहाँ से डाउन साइड की तरफ एक रेड कैंडल फॉर्म हुई थी। हम लोग यहाँ से वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं। वॉल्यूम्स आप देखिएगा कॉन्टिन्यूसली डिक्रीजिंग लोज की कैंडल्स फॉर्म हुई थी दो बार। जैसे कि ये देखिए सेकंड लास्ट कैंडल देखिएगा, ये डिक्रीजिंग लोज है, इसको थोड़ा सा और इंक्रीज करते हैं वॉल्यूम्स को। ओके, यहाँ पर देखिए ये रेड कैंडल्स आपको दिख रही हैं, वॉल्यूम्स डाउन की साइड की तरफ है, ये रेड कैंडल, ये देखिए दोनों ग्रीन कैंडल्स। अपोजिट साइड के डायरेक्शन में हमें ट्रेड करना होता है। जैसे ही कल वॉल्यूम्स गिरी, जिंदल स्टील हमारे लेवल पर आया। यहाँ पर हमें ट्रेड करना था, बाई साइड में ही ट्रेड करने का अच्छा कंफर्मेशन इसने हमें दिया था। और सेम टू सेम एक ट्रेड हमने किया था पीएनबी का। पीएनबी में भी करीब पाँच हज़ार क्वान्टिटी के साथ हमने उसको बाई किया था। दोनों ही ट्रेड्स लगभग लगभग सिमिलर सिमिलर ट्रेड ही हैं, because daily time frame पर जिस मेथड के अकॉर्डिंग हमने ट्रेड किया था, हालांकि पीएनबी के अंदर डिक्रीजिंग लोस नहीं थे, बट पॉइंट ऑफ एक्शन निकालने की टेक्निक जैसे जिंदल के अंदर थी वैसे ही आपके पीएनबी के अंदर थी। तो जल्दी से आज के ट्रेड की प्रॉफिट बुक ओपन कर लेते हैं। ऑर्डर्स में क्वांटिटीज़ और स्टॉप लॉस वगैरह कितना क्या लगा है तो इसको एक बार देख लेते हैं। इसके बाद में फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का वीडियो। सो तो प्री लॉग इन है। ओके, यहाँ पर पोजीशन बुक ओपन करते हैं पहले, पोजीशन बुक। ओके, ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है nine thousand five hundred forty seven rupees point five पैसे का, पचास पैसे का प्रॉफिट है ओवरऑल, विच इज़ इनफ. और भी प्राइस को अप साइड की तरफ जाना था बिकॉज जो स्टॉप लॉस था वो थोड़ा सा बड़ा हो गया। ऑर्डर बुक में आप देखोगे तो करीब नौ सौ पचास क्वांटिटी के साथ में ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। ठीक था, मतलब दस पैसे का थोड़ा सा ऊपर की तरफ आया है। एटी फाइव रुपीज़ पर हमने लगाया था ऑर्डर अपना <laughs> बट मिला है नाइन फिफ्टी फाइव पर, ninety five rupees, six twenty five rupees ninety five पैसे पर। ठीक है, मतलब दस, अक्सर ऐसा नहीं होता है, जितने पर भी हम लगाते हैं ऑर्डर्स उतने पर मिल जाता है हमको। कई बार ऐसा होता है दस पंद्रह पैसे का हमको जैसे एग्जिट किया था तो सेम जितने पर हमने एग्जिट लगाई थी उतने पर मिला। एंट्री के टाइम में दस पैसे का थोड़ा सा बफर लग गया था, तो दस पैसे का थोड़ा सा अप साइड की तरफ हमको प्राइस मिला था। ठीक है, कई बार होता है ऐसा, मतलब एस्प्रेसो में ऐसा बहुत कम ही होता है कि हम कहीं पर ऑर्डर लगाऊं वो ऊपर नीचे की ऊपर नीचे की तरफ मिले, तो ऐसा नहीं होता है। फिलहाल आगे की तरफ बढ़ते हैं एंड अभी हम लोग डिस्कशन करेंगे कौन से support रेजिस्टेंस है जिसके ऊपर हम लोग असली support रेजिस्टेंस, वो असली इन द सेंस के जिसके ऊपर हम लोग काम कर सकते हैं, रिलायबल है। सो थैंक्स, वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड स्टार्ट करते हैं आज के।
जो भी एरियाज़ हैं, पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं हमारे, जो भी मेथड्स हैं, टेक्निक्स हैं, सबको एक साइड कर दीजिए। एक चीज़ हमेशा याद रखो, हम लोग किसी भी सेगमेंट में काम करें, सबसे पहली चीज़ तो हम ये क्लियर कर दें, क्योंकि हमसे काफ़ी लोग पूछते हैं कि जैसे हम लोग काम कर रहे हैं क्या हम इसे डेरिवेटिव्स में भी काम कर सकते हैं। डेरिवेटिव्स छोड़ दो, आप इन्हीं मेथड से, जिन मेथड से हम स्टॉक्स को ट्रेड कर रहे हैं, सेम मेथड से हम लोग क्रिप्टो हो गया, सेम मेथड से हम लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग, कहने का मतलब जितने भी सेगमेंट हम लोग सभी को, एम सी एक्स है, डेरिवेटिव्स है, आप किसी भी सेगमेंट को ट्रेड कर सकते हो। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये प्राइस एक्शंस हैं एक्चुअली। इन्हें सिर्फ इस वजह से या ये समझ करके मत देखो कि इससे सिर्फ स्टॉक ही ट्रेड होगा। जो भी सिस्टम हम आपको बता रहे हैं ना, हम आपको ये समझाने की कोशिश करते हैं कि डेरिवेटिव्स को शुरुआत में ट्रेड मत करो जब तक कि इक्विटी में प्रॉफिटेबल ना हो जाओ। इसका मतलब ये नहीं कि ये सिस्टम्स डेरिवेटिव्स में काम नहीं करेंगे या इक्विटी छोड़ करके किसी और सेगमेंट पर ये सिस्टम अपना काम नहीं करता। ये करेगा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, जैसे यहाँ पर काम कर रहे हो आप वैसे ही किसी भी सेगमेंट में काम करेगा। जस्ट टाइम फ्रेम का थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, वो सेगमेंट वाइज चेंज होते हैं टाइम फ्रेम्स। पहली चीज़, जितने भी मेथड्स है, जितनी भी टेक्निक के अकॉर्डिंग अपने लेवल्स निकालते हैं, सभी को हम लोग अभी एक साइड में रख करके पहले ये चीज़ समझ लेते हैं कि एक्चुअली इन सभी मेथड्स का आउटकम क्या होता है, कि क्यों हम लोग इन लेवल्स को प्रीफर करते हैं या कौन से वो लेवल्स, अभी हमने पता है ना कि कौन से वो लेवल्स हैं जिसके ऊपर हम लोग ये कह सकते हैं कि this is point of action, ये हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन है एंड यहाँ से हम लोग अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करेंगे। एक्चुअली हमारी अपनी पर्सनल लैंग्वेज में इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ एक्शन। यही अपना support भी बनता है और ये हमारा Resistance भी बनता है। तो रिलायबल support और Resistance कैसे होते हैं, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, कोई बहुत बढ़ा चढ़ा करके हमें कि डीप में जा कर के बहुत ये वो इंडिकेटर्स और कैलकुलेशंस के अकॉर्डिंग नहीं, कुछ नहीं। आप ये समझ लो अभी सिर्फ हम दो लाइन पुट करेंगे, ये मेरा Resistance पॉइंट है और ये मेरा support पॉइंट है। एक ये हो जाएगा। यहाँ पर आप देखोगे कि दो तरह के price action आपको इन लाइंस पर दिखाई पड़ेंगे, जैसे कि एक तो इस तरह का होता है, this is called ideal price action, ये Resistance का हो गया। आप जस्ट इसका अपोजिट कर दो कि ये मेरे support पॉइंट्स हैं। अभी जो हमने बोला आपसे आइडियल, आइडियल का मतलब क्या है, इस तरह के प्राइस एक्शंस को हम लोग चार्ट्स में ढूंढने की कोशिश करते हैं। अगर हमें, हम जो भी लाइंस ड्रॉ कर रहे हैं उन लाइंस के पास में अगर हमें इस तरह के मूवमेंट्स दिखाई पड़ते हैं कि प्राइस आपके एरिया पर आ रहा है और यहाँ से रिजेक्ट हो रहा है, अगेन यहाँ पर आ रहा है और रिजेक्ट हो रहा है, फिर से यहाँ पर आ रहा है, फिर से रिजेक्ट हो रहा है, फिर रिजेक्ट हो रहा है, अगेन रिजेक्ट हो रहा है, तो ये आइडियल कंडीशंस होती हैं। अगर हमें इस तरह के प्राइस एक्शंस हमारे द्वारा ड्रॉ किए गए लेवल्स पर मिलते हैं, ये लेवल इतना प्रीफर हम लोग कर सकते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, यहाँ पर हम लोग रिस्क लेकर के अपना काम करते हैं। यहीं पर हम लोग अपने इन्हीं को एक्चुअली बोलते हैं एक रिलायबल पॉइंट ऑफ एक्शन। ये लेवल सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करने वाले और एक्चुअली ये लेवल्स बहुत काम करते हैं। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। ये आइडियल कंडीशन हो गई।
एक्चुअली जब हम लोग मार्केट में काम करने के लिए जाते हैं तो हो सकता है इस तरह के एक्शंस आपको ना दिखाई पड़े, प्राइस थोड़ा सा up and down, up down, up और डाउन, अप डाउन, इस तरह के मूवमेंट्स आपको करता हुआ दिखाई पड़े। तो यहाँ पर हम लोग कैसे काम करेंगे? एक बात ये समझ लीजिए, मार्केट में काम नहीं करना ज़्यादा मुश्किल है काम करने से। फिर से समझिए, मार्केट में काम नहीं करना ज़्यादा मुश्किल है काम करने से। अगर हम आपसे बोल दें कि ये जो हमने पॉइंट्स बनाए हैं या इस तरह के जो price actions हमने बनाए हैं, एक्चुअली यहाँ पर काम किया ही नहीं जाता है। ज़्यादातर लोग, हमें ये तो बताया जाता है कि 95% traders are losing their money, but उनके पीछे के रीजंस क्या हैं? तो मनगढ़ंत कहानियाँ बनाई, बनाई जाती हैं कि ये नहीं आता, वो नहीं आता, फलानी ढिमकानी चीज़। आप हमसे पूछोगे कि क्या रीज़न है, सिर्फ एक सिंपल सा यूनिवर्सल रीज़न है कि हम हर कंडीशन में काम करना चाहते हैं और हर तरह के प्राइस एक्शंस पर अपने आप को फिट देखना चाहते हैं। अगर हम एक स्टॉक ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो उस एक स्टॉक को ट्रेड नहीं कर पाने की वजह से खुद से क्वेश्चन आंसर्स होने लगते हैं, खुद के ऊपर डाउट्स होने लगते हैं कि क्या हम कैपेबल हैं काम करने के लिए या नहीं है। अगर हमने कल कोई प्रॉफिट कर लिया था तो हम ये भी सोच करके बैठ जाते हैं कि हम आ, ये क्या है जो हम आपसे लाइक जो भी हम बोल रहे हैं ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये साइकोलॉजिकल चीज़ें हैं। देखिए एक्चुअली ये हमें दिखाई नहीं पड़ती, बट बहुत सारे प्रॉफिट और लॉस के पीछे ये साइकोलॉजिकल चीज़ें ही काम कर रही होती हैं। इसको बहुत ध्यान से समझने की कोशिश, हम हर कंडीशन में काम नहीं कर सकते। हमारी वॉच लिस्ट में इतने सारे स्टॉक हैं, अगर हम आपको दिखाएं मतलब 40 से 50, अभी हम अगर वॉच लिस्ट ओपन करेंगे तो ड्राइंग अपनी रिमूव हो जाएगी। कई सारे स्टॉक्स हैं, उन सारे स्टॉक्स में से जिंदल स्टील ही क्यों, बाकी के सारे स्टॉक्स क्यों नहीं? सभी कुछ ना कुछ मूव कर रहे हैं ना, क्योंकि इसके पॉइंट ऑफ एक्शन आज बाकी के सभी जिंदल स्टील से पहले आज, कल तो हमने जिंदल स्टील सेलेक्ट कर रखा था ना, अब आज हमने क्या देखा कि इसने बिल्कुल वैसी ही ओपनिंग दिखाई जैसे कि हमें चाहिए थी। पॉइंट ऑफ एक्शन पर भी था हमारे बिल्कुल एग्जैक्ट रेजिस्टेंस या फिर support एक तरह से ये क्रिएट कर रहा था जैसा हम चाहते थे, हमने इसको ट्रेड किया। बाकी बहुत से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि अप डाउन अप डाउन कर रहे होंगे, जैसे इस तरह के मूवमेंट, क्या हम इन्हें ट्रेड कर देंगे या इस तरह के मूवमेंट। हमें ये मालूम होना चाहिए कि हम किस तरह के प्राइस एक्शंस को ट्रेड करने में माहिर हैं। हो सकता है हम पर्सनली अगर हम अपनी बात करें तो जस्ट इमेजिन एग्जाम्पल के लिए कि हम इस तरह के प्राइस एक्शन को ट्रेड करने में माहिर हैं। हर ट्रेडर का अपना एक यूनिक पॉइंट होता है, उसकी अपनी एक यूनिकनेस होती है। हम डिस्कस कर रहे हैं कि कौन से support या रेजिस्टेंस लेवल काम करेंगे। हो सकता है मेरे लिए जो support या फिर रेजिस्टेंस काम करे वो आपके लिए काम ना करे, और उनके पीछे के रीजंस हैं कि हम जिस तरह के price action को ट्रेड करने में खुद को माहिर मानते हैं, हो सकता है उस तरह के price action को ट्रेड करने में आप माहिर ना हो।
और ख़ुद को बस प्रूफ करने में लगे पड़े हो, जबकि यहाँ पर मेहनत करनी होगी अपने लिए सबसे रिलायबल पॉइंट ऑफ एक्शंस को फाइंड करने की। अपने लिए, आपके लिए कौन सा price action सही है। अगर एक करोड़ ट्रेडर हैं, ये चीज़ याद रखना, अगर एक करोड़ ट्रेडर हैं, एक करोड़ price action के साथ में वो काम करेंगे। हर आदमी आपको descending triangle, ascending triangle, double top, double bottom, ये कैंडल, वो कैंडल, फलाना ढिमकाना, पुट बुट और क्या क्या तो स्ट्रेडल स्ट्रैंगल होता है, उन सबको हटा करके अगर हम आपको सक्सेसफुल traders की लिस्ट में बैठा दें और अगर वो एक करोड़ ट्रेडर सक्सेसफुल हैं, आप यकीन मानो वो सारे के सारे एक करोड़ traders के पास से अगर आप एक एक सिस्टम को निकालोगे तो आपको एक करोड़ सिस्टम मिलेंगे। क्या हम समझाना चाह रहे हैं, कभी भी आपका और आपके दोस्त का सिस्टम सेम नहीं हो सकता। और हम लोग क्या करते हैं ना, हर तरह की सिचुएशंस को, हर तरह के स्टॉक्स को ट्रेड करने की कोशिश करते हैं। फिर से हम आ जाएं शुरुआत की अपनी बात पर, कौन से support Resistance काम करेंगे या नहीं करेंगे, इसको समझाने के लिए हम इतनी इतनी बातें क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उसे समझने के लिए ये सारी समझ बातें समझना बहुत ज़रूरी होता है। अभी हमने कहा ना, काम नहीं करना ज़्यादा मुश्किल होता है कंपेरेटिवली काम करने के। रोज़ मार्केट खुलती है, 95% ट्रेडर लूज़ कर रहा है। क्यों लूज़ कर रहा है? ज़्यादातर लोग क्या ट्रेड कर रहे हैं, वो बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहे हैं। वो बेचारे रोज़ ट्रेड करना चाह रहे हैं, बेचारे नहीं, वो बेवकूफ़ हैं, वो रोज़ ट्रेड करना चाह रहे हैं, वो रोज़ स्ट्रेडल स्ट्रेंगल फलाना ढिमकाना हर तरह के एंगल लगा लगा करके वो ट्रेड कर रहे हैं। उनको दिखाया ऐसा जाता है कि मार्केट में ऐसी हवा बना कर रखी रखी हुई है कि ऐसे डिफेंडर ले लोगे आप, इस तरह से वो ले लोगे, और ये मतलब अजीब अजीब तरह की चीज़ें, ये उड़ा दो, इंडिकेटर बेचे जा रहे हैं, फिर डाउन साइड की तरफ लिखा हुआ है उड़ा दो, अब वो मार्केट चल गई, वो नीचे लिखा उड़ा दो, अच्छा यहाँ से बाई कर लिया होगा इन्होंने, ऊपर लिखा है नीचे गिरा दो, फेंक दो, इस तरह की लैंग्वेज यूज़ होती है, फेंक दो, वो नीचे फेंक देगा, वहाँ से वो पुट है, वो बाई हो जाएगा। अजीब अजीब तरह की चीज़ें, और लोग इनके ऊपर बिलीव करते हैं। तो वो बेचारे नहीं, एक्चुअली वो बेवकूफ़ हैं, लेकिन उन्हें अपनी ये बेवकूफ़ी समझ में आती है दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, जब पूरी तरह से ठग चुके होते हैं और थक चुके होते हैं, तब समझ में आता है कि एक्चुअली वो लोग क्या कर रहे थे। रोज़ ट्रेड नहीं हो सकता। अभी हमने कहा ना, काम नहीं करना ज़्यादा मुश्किल है। तो जो इस तरह की चीज़ें हैं कि रोज़ आपको बताया जा रहा है काम करना, फला मतलब तीन लाख, डेढ़ लाख, दो लाख का प्रॉफिट निकाला, तो आपको क्या, आपको क्या समझ में आएगा इस कौन सा support Resistance काम करेगा, कौन सा support Resistance काम नहीं करेगा, उसके पहले हम इतनी बातें क्यों कर रहे हैं। अगर हम आपसे कहेंगे कि सिर्फ आप इस तरह के price action को ही ट्रेड करना, आप बात हमारी सुन लोगे, हो सकता है वीडियो आप देखो, देख करके चले जाओ, बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन कल मार्केट में फिर क्या हुआ, इस तरह का price action नहीं बने, अब आपके सामने कौन सा price action बन गया, आपके सामने बन गया ये वाला price action. अब फिर से दिमाग में वो शैतानपन आ गया, हमें तो ये ट्रेड करना है, ये क्या है, ये तो कुछ नहीं होता है, ये तो बस उन्होंने ड्राइंग बना के दिखा दिया था।
ऐसा कुछ होता ही नहीं। हमें तो ये ट्रेड करना है, ये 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 ट्रेड करना है हमें। फ़ोन आते हैं, ऐसे ऐसे कॉल आते हैं कि सर पिछले तीन साल चार साल से बहुत कोर्स ले चुके हैं, कई सारी क्लासेस ले चुके हैं, अब तो मेरे पास पैसा ही नहीं बचा है। अब पैसा नहीं बचा तो मेरे पास आते हैं कि प्लीज़ सिखा दीजिए, कुछ तरह से रिकवर कर दीजिए। और जब हम उनको ब-, बोलते हैं कि काम करने का जो तरीका है वो चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि हम ऐसे काम हम नहीं कराएंगे। अरे सर प्लीज़ सर हमारा लॉस तो रिकवर करा दीजिए सर। तो जाइए आप लॉस रिकवर कीजिए जा करके। सब कुछ है, पैसे हैं, सब कुछ है, मतलब कैपेबल हो काम करने के लिए, तो जिस डायरेक्शन में जिस तरह से काम करना चाहिए उस तरह से काम नहीं कर रहे हो। और जब कुछ नहीं रहा तो फिर मेरे पास अब कुछ नहीं है, प्लीज़ बचा लीजिए, प्लीज़ हमें ये कर दीजिए, वो कर दीजिए। तब फिर आप वहीं पर जाओ जहाँ आपने डेढ़ लाख दो लाख रुपए दिया और सिर्फ तीन दिन पाँच दिन की वर्कशॉप करके ख़त्म, वो आपका कॉल तक पिक नहीं करेंगे। लाखों रुपए लेने के बाद में आपका फ़ोन नहीं उठाया जाएगा। या बारह हज़ार रुपये लेने के बाद में जब हम दो महीने क्लास दे रहे हैं, वो हैंड होल्डिंग होती है, जब ट्रेड एग्जीक्यूशन के समय में लाइव मार्केट में कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वहाँ पर सोल्यूशन मिले, तो उनको लगता है कि अरे ये क्या हो रहा है, ऐसा थोड़ी ना होता है। असली पढ़ाई तो वो होती है जहाँ पर पाँच लाख रुपए लेने के बाद में और घुमाया जाता है गोल गोल। ये सारी बातें एक्चुअली निकल आते हैं कि ये सारी बातें एक्चुअली निकल करके आती है जब मेरे पास ये सारी बातें एक्चुअली निकल करके आती है जब मेरे पास उल्टे सीधे कॉल आते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्या चीज़ अभी तक हमने क्या चीज़ क्लियर की, अब बढ़ते हैं आगे। अभी तक हमने कौन सी चीज़ क्लियर की कि हम लोग हमेशा ट्रेड नहीं कर सकते। हमारे लिए जिन पॉइंट ऑफ एक्शंस को हम ट्रेड कर सकते हैं, जिस price action को हम ट्रेड कर सकते हैं, हमें सिर्फ वही price action चाहिए। तो याद रखो आपको एक price action अपना फिक्स करना पड़ेगा। अभी एग्जाम्पल के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं, एक ऐसी लाइन हमें ड्रॉ करनी है जहां से प्राइस आपका सिर्फ टर्न हो जा रहा है, support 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 support. इस तरह के price action से आप ट्रेड, आप देखना कि आपकी एक्यूरेसी कितनी बढ़ जाए, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगा ट्रेड एग्जीक्यूशन के लिए, क्योंकि ये वाले लेवल अभी हम आपको एग्जांपल्स भी दिखाएंगे। ये वाले price action सारे डेली टाइम फ्रेम के होते हैं और यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हम लोग आते हैं लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर। तो जब भी प्राइस आप जब लेवल ड्रॉ करो, लेवल्स के डाउन साइड की तरफ मूवमेंट दिखाएं, इस तरह के मूवमेंट दिखा तो फिर हमें ट्रेड नहीं करना है। और इनके ऊपर अब ज़बरदस्ती के एनालिसिस नहीं करनी, आप छोड़ दो इनको। याद रखो कि इस तरह के price action बिल्कुल सिंपल, अभी हमने कहा ना आपसे कि हम कुछ इसमें गूढ़ बातें नहीं करेंगे, कोई बहुत बड़ी एनालिसिस या रीडिंग या एनाल-, आपके कैलकुलेशंस कुछ नहीं करना है। आंख बंद करके सिर्फ एक लाइन अपनी ड्रॉ करो, बट उस लाइन के ऊपर जो price action है आपके वो इस तरह के मूवमेंट करते हुए दिखाई देने चाहिए हमें। हम लोग अब सिर्फ अपने इन वाली लाइंस के पास से, जो ऊपर हमने लाइन अपनी ड्रॉ की है ना, इस वाली लाइन के पास से ही एग्जीक्यूशन करेंगे, बाकी से हमें मतलब नहीं है। जिस दिन हमें इस तरह का price action मिलेगा हम काम करेंगे, नहीं मिलेगा नहीं करेंगे। ये वाला support या इस तरह से जो हम लोग रेजिस्टेंस निकालेंगे सिर्फ यही वर्क करेंगे। सिर्फ हमने इसलिए बोला क्योंकि आपके लिए यही सही है।
किसी को भी देखो कि वो ज़बरदस्ती ऊपर नीचे इस तरह से कुछ भी लाइन बना करके, अच्छा ये है, ये है, ओके, ये चौक बन गया, ये बीओएस बन गया, ये फलाना बन गया, ये ढिमकाना बन गया। अब आप करो ट्रेड, बीस तरह की लाइन्स आ जाएंगी, आप काम नहीं कर पाओगे। वो support Resistance काम नहीं करेंगे। कौन से support या फिर Resistance काम करेंगे? सिंपल चार्ट के ऊपर कोई इंडिकेटर नहीं लगाना। बहुत सारी टेक्निक होती हैं जो कि क्लास वगैरह में जब डिस्कस होती हैं, तो चार से पांच एडवांस टेक्निक हैं जिसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, डेली टाइम फ्रेम पर अपनी एक लेवल निकाल लेते हैं, एरिया निकाल लेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे ना, तो लोअर टाइम फ्रेम पर बिल्कुल आपको सेम इसी तरह के price actions दिखाए। डिक्रीजिंग लोज भी अपनी एक टेक्निक है। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि अगर यहाँ पर हमें दो दिन कॉन्टिन्यूसली लगातार गिरते हुए क्रम में अगर हमको वॉल्यूम्स मिली, तो तीसरे दिन हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ बाई बाई करेंगे। अब यहाँ पर जैसे ही वॉल्यूम्स गिरी, नेक्स्ट डे जिंदल स्टील को हमें करना है बाई। ओके, अब अगर हम लोग जिंदल स्टील को देखेंगे तो यहाँ पर पिछले दो दिन के price action ये वाले बन रहे थे। हमें नेक्स्ट डे क्या करना है, बाई। हम सिर्फ इस एरिया से अपने कंफर्मेशंस लें, इस जगह से कंफर्मेशंस लेने के बाद में अब हम लोग यहाँ से बाई करते हैं। तो प्राइस ने क्या किया, पूरे दिन के, इसको हम लोग चार्ट पर ही क्यों नहीं समझ ले रहे हैं। देखिए चार्ट पर आते हैं एंड यहाँ पर देखिए सारी लाइंस को हम रिमूव कर देते हैं। हमें सिंपली क्या करना है, जैसे वॉल्यूम्स को ऑन करेंगे, यहाँ पर देखिए आपको फॉलिंग पैटर्न दिख रहा होगा। यहाँ की वॉल्यूम कितनी 1.69, यहाँ पर कितनी 1.65, कम है एक दूसरे से। अब ये बन गया कि नेक्स्ट डे के लिए हमें ग्रीन साइड में ट्रेड करना है, कंफर्मेशन मिलेगा, सिर्फ बाइंग करेंगे, सेल हो रहा तो हो जाने दो, हमें करना नहीं है। तो अभी पिछली कैंडल्स को मर्ज करके जैसे रीडिंग करते हैं उसको थोड़ी देर में करेंगे। पहले यहाँ पर देखिए सिंपल सी चीज़ समझिए जिसके ऊपर अभी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि एक हमने support लाइन ड्रॉ कर ली। तो प्रीवियस डे में क्या हुआ कि इसी जगह से मार्केट ने दो दिन यहाँ पर एक लो लगाया, फिर अप साइड की तरफ, फिर से देखिए यहाँ पर एक मूवमेंट हुई, अगेन अप साइड की तरफ। आज की कैंडल को आप छोड़ दो, सिर्फ कल के इन दोनों कैंडल्स को आप रीड करो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, आपको यहाँ से पता चलेगा कि किस तरह के price actions हो रहे हैं, जिससे कि हम लोग प्रीवियस कैंडल के support पर सपोर्ट्स को कंफर्म करते हैं, है ना। फिलहाल ये सारी चीज़ें हम लोग फिर कभी देखेंगे। एंड यहाँ पर देखिए कि कुछ support पॉइंट्स बने, अब इन सपोर्ट्स को हमें कर लेना होता है मार्क, हमने इन्हें मार्क कर लिया। समझ रहे क्या हुआ कल के सेशन में, क्या हुआ कल का जो हमारा लो था वो यहाँ पर लगा। अब अगर प्राइस को डाउन साइड की तरफ जाना है, अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है तो फिर ये गिर जाना। इसने क्या किया देखिए नाइन फिफ्टीन की कैंडल को डाउन साइड की तरफ इसने ओपनिंग तो नीचे की तरफ दिखाई, हमारे लेवल से नीचे, बट यहाँ से जितने भी स्टॉप लॉसेस थे कल के सारे स्टॉप लॉस लेकर के मार्केट सीधे अप साइड की तरफ, फिर इसने मूवमेंट दिखा दिया। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या हुआ है, कितनी बार मार्केट ने अप मूव दिखाया है, low up, again low, again up. फिर से देखिए प्राइस ने क्या किया है, डाउन साइड की तरफ आया, अब इसको गिरना है तो फिर ये गिर जाना, इसी जगह पर इसने Resistance फॉर्म कर दिए और लो पर इसने support फॉर्म कर दिया। अब अगर नीचे की तरफ जाना है तो स्विंग लो तोड़ दे, अप साइड की तरफ जाना है तो स्विंग हाई तोड़ दे। तो कल की ही क्लोजिंग में इसने स्विंग हाई ब्रेक कर दिया था, मतलब कि प्राइस जब जब आपका इस वाली लाइन पर आ रहा है ना, ये ऊपर की तरफ भाग रहा है, यहाँ पर भाग रहा है, फिर से देखिए इस जगह पर आया, फिर से अप साइड की तरफ चला गया, अगेन देखिए डाउन साइड की तरफ आया, फिर से अप साइड की तरफ चला गया।
हमने क्या किया, जैसे ही प्राइस दोबारा से हमारी इस वाली लाइन पर आया, हमने सिर्फ इस रेड वाली कैंडल के हाई पर, आप देखोगे कि जो अपनी एंट्री थी वो 629.85 पर हमने अपना वो लगाया हुआ था एंट्री प्राइस। क्यों? क्योंकि 625.95 पर जो प्राइस चला तो 10 पैसे थोड़ा सा नीचे हमने अपना एंट्री पॉइंट लगाया। 85 पर अपनी एंट्री थी, बट हमें एग्जैक्ट इस वाली कैंडल 9:55 की कैंडल के हाई पर 625.95 यहाँ पर हमको अपनी एंट्री मिली थी। ये एंट्री का पॉइंट था। क्यों? जब जब देखिए प्राइस हमारा इस वाली लाइन पर टकरा रहा है ना, ये ऊपर की तरफ भाग रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से आया ना, सीधे ऊपर की तरफ चला गया, फिर आया, फिर से ऊपर की तरफ चला गया। मॉर्निंग में 9:15 की कैंडल बनी, फिर से अपसाइड की तरफ चला गया। अगेन देखिए यहाँ पर ब्लैक कैंडल बनी, अब इसको नीचे की तरफ जाना है तो इस ब्लैक वाली कैंडल का लो तोड़ करके नीचे चला जाए, बट नहीं, यहाँ से देखिए रिजेक्शन कैंडल बनी और वापस से प्राइस ने क्या किया, इस रेड वाली कैंडल के ऊपर की तरफ जा करके क्लोजिंग कर दी। अगेन देखिए प्राइस रिट्रेस हुआ सीधे ऊपर। क्या समझ में आया इस एक ऐसी लाइन जहां पर प्राइस आपका अगेन एंड अगेन रिजेक्ट हो रहा हो, ये इस तरह के मूवमेंट दिखाए, ऐसे मूवमेंट, इस तरह के मूवमेंट। इसी सेम लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग और पीछे चले जाएं तो देखिए यहाँ पर भी वही चीज़ हुई, यहाँ पर टकरा है प्राइस, सीधे अपसाइड की तरफ चला गया, यहाँ से भी अपसाइड की तरफ, यहाँ से फिर फिर अब इसी जगह पर अगर हमें बाइंग करना तो बाइंग के अपने कन्फर्मेशन लेकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। समझ में आया? ये हमारा जिंदल स्टील का ट्रेड था। स्टॉप लॉस हमने क्या लगाया था, जस्ट 623 पॉइंट, ये वाला जो स्विंग है ना इसके जस्ट नीचे 35 पैसे पर शायद था स्टॉप लॉस, जस्ट स्विंग के नीचे अपना स्टॉप लॉस। अब अगर मार्केट को नीचे की तरफ आना है तो इसने ये जो कंफर्मेशन दी है इस रेंज के ऊपर इसे नहीं जाना होगा, अगर इसे गिरना तो फिर यहीं से नीचे की तरफ गिर जाए। बट है क्लियर है ना, ये बार बार तो ऊपर की तरफ जा रहा है, यहाँ से कितनी बार तो ऊपर की तरफ गया और कल डिक्रीजिंग लोस फॉर्म हो गया, आज तो ग्रीन कैंडल वैसे भी बननी है, तो बाई साइड की प्रोबेबिलिटीज़ जितनी भी हैं वो और ज़्यादा हाई है। तो प्राइस में क्या हुआ, एक अप मूव इसने कंफर्मेशन दी, हमारे लेवल पर आया प्राइस, प्रीवियस डे के सारे एसएल लिए, यहाँ सीधे ये ऊपर की तरफ चला। इस तरह के price action पर या इस तरह के Support And Resistance आप निकालोगे ना तो वो काम करेंगे। और ये कुछ ऐसे ही नहीं है कि बस हमने कोई दो चार लाइन ड्रॉ कर दी और हमने आपको बता दिया। एक्चुअली ये ट्रेड एग्जीक्यूशंस हैं। एग्जीक्यूशन की ये जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं उसके ऊपर अगर कोई डिस्कशन कर रहे हैं ना तो ये ज़्यादा समझ में आएगा, इसके ऊपर कॉन्फिडेंस आएगा। हवा हवाई बातें नहीं है कि कभी भी हमने कुछ भी ट्रेड कर दिया। अब जिंदल स्टील के अलावा हम आपको कुछ और एग्जांपल दिखाएंगे। शुरुआत जिंदल स्टील से ही करेंगे और टाइम फ्रेम होगा हमारा इस price action को समझाने का। price action कौन सा, एक बार फिर से देखिए, एक ऐसी लाइन जहां पर प्राइस आपका अगेन एंड अगेन टच करके आपके support पर सपोर्ट्स के कंफर्मेशन। टाइम फ्रेम हम लोग इसके अंदर जो भी हमने बताया कि आवरली टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे। आ जाएंगे सीधे या दूसरे चार्ट पर चलते हैं। यहाँ पर देखिए यह है ना जिंदल स्टील का चार्ट है और सेम वही अपना स्टॉक सेम price action जो भी हमने आपको बताया। अब तब से ये अप साइड में ही मूव कर रहा है। यहाँ पर भी देखिए इसके मूवमेंट कौन से हो रहे हैं, हमारी लाइन पर आने के बाद में प्राइस रिजेक्ट, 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 सपोर्ट्स बन रहे हैं। अगेन यहाँ पर देखिए अपसाइड की तरफ चला गया। यहाँ पर एक चीज़ आप और देख पा रहे हो, जैसे हमने सपोर्ट्स ड्रॉ किए वैसे ही यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहे हैं। जब जब प्राइस हमारा इस वाले लेवल को टच कर रहा है, डाउन साइड की तरफ मूवमेंट्स हो रहे हैं। और आज इसने क्या किया, हमारे रेजिस्टेंस को support में कन्वर्ट कर दिया, यानी कि अब ये हमारा support बन गया। ये वाला जो ब्रेकआउट था आज पूरा का पूरा ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। यहीं पर अभी हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। जस्ट स्टाइल में क्या हो रहा है, जो लाइन अभी हम लोगों ने ड्रॉ की है यहाँ से मूवमेंट किस तरह के हो रहे हैं, डाउन, यहाँ से देखिए अगेन अप, फिर से डाउन, फिर से up, again down, again up, फिर से इसी जगह पर सपोर्ट्स ले रही है मार्केट। क्या हो रहा है, हमारी लाइन पर बार बार मार्केट आकर के रुक रही है। हमें यही price action चाहिए जो हम बार बार बोल रहे हैं ना कि कौन किस तरह के price actions actually काम करेंगे। इस तरह के price action को आपको शुरुआत में प्रेफर करना और शुरू शुरू में, शुरू का मतलब कि जब हम लोग price action की स्टार्टिंग स्टेज में हैं तो आपको इन प्राइस एक्शंस को छोड़ करके किसी और price action को आंख उठाकर देखना भी नहीं है। करने दीजिए जिनको ट्रेड करना है। अगर सीरियसली आगे की तरफ बढ़ना चाह रहे हो, याद रखो एक एक बात, ट्रेड एग्जीक्यूशन या फिर काम नहीं करना ज़्यादा मुश्किल होता है। एक चीज़ आप यहाँ पर ये समझिए, मान लीजिए हम जिंदल स्टील का ये वाला लेवल अभी हमने ड्रॉ कर दिया, प्राइस हम देख रहे हैं कि इस जगह पर ये support ले रहा है बार बार, हमें ट्रेड करना है ना, मेरा पॉइंट ऑफ एक्शन ये है, लेकिन हो सकता है प्राइस आपका दो दिन तीन दिन इस वाले लेवल पर आए ही ना, तब क्या करेंगे? फिर हमारे अंदर एक उतावलापन होगा कि हमें ट्रेड करना है, ट्रेड करना है, ट्रेड करना है। आप ट्रेड करो, ऐसे चल जाएगा। पता है आपको कि इस जगह पर ही ट्रेड करना है, लेकिन ट्रेड नहीं करना इसीलिए ज़्यादा मुश्किल होता है। हमें हर कंडीशन में ट्रेड करना है। ये देखिए I N J U S D T है, आवरली टाइम फ्रेम है, एक अच्छा रेजिस्टेंस है, ये एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। क्या हो रहा है, लगातार प्राइस डाउनफॉल दिखा रहा है हमें यहाँ से। जो स्विंग हाई है, स्विंग हाई लगा करके आप इसको मार दो शॉर्ट, यहाँ से इसको लेना है ऐसे ले लेना, जाएगा नहीं स्टॉप लॉस, मार्केट यहीं से डाउन साइड की तरफ रिवर्स हो जाएगी, क्योंकि अप साइड की तरफ जाने का कोई चांस नहीं है। कितने लोग बाई कर रहे होंगे यहाँ पर, ग्रीन बन रही है, ग्रीन कैंडल बन रही है, ग्रीन कैंडल बन रही है, नहीं बनेगी ग्रीन, यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ ही आएगी। कितना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, यूं ही ब्रेक हो जाएगा क्या? आप आ जाओ सीधे फिफ्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर। अब यहाँ से हमें चाहिए होंगे अपने शॉर्ट सेलिंग के कन्फर्मेशंस इस जगह से। अब हम ट्रेड यहाँ से मारेंगे इस जगह से। अभी हमने क्या बताया, इस तरह के price action को ट्रेड करो आप, आपको मज़ा आएगा काम करते हुए। बट इसी जगह पर हम लोग क्या करें कि नहीं, अब हमें इसको भी ट्रेड करना है, हमें यहाँ से भी ट्रेड करना है। ये देखो एक फ्लैग बन गया और प्राइस हमारा ये ऊपर चला गया, इसने एक बड़ा सा ब्रिज बना दिया और यहाँ पर देखिए क्या हुआ ना, एक डाउनफॉल आया, प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। अब हमें इसको भी ट्रेड करना है। यहाँ पर भी देखो एक फ्लैग पैटर्न बन गया, यहाँ पर देखो एक बड़ा सा यूएफओ बन गया और प्राइस हमारा ऊपर। क्या सब इस तरह की पच्चीस तरह की लाइन आप चार्ट पर डाल दोगे तभी तो इस ये कन्फ्यूज़न ही तो होती है। अब एक्चुअली किस पर काम करें, इस पर करें, इस पर करें, इस पर करें, इस पर करें।
कौन से support या Resistance काम करेंगे, इस तरह के जो सिंपल सी चीज़ है ना वही काम करेगी। अभी इस पूरे price action में रीडिंग में हमने वॉल्यूम का तो डिस्कशन किया ही नहीं। वॉल्यूम ऐड कर दोगे ना ये और स्ट्रांग हो जाता है। और हम आपको एग्जांपल दिखा दें, यहाँ पर देखो ये Resistance बन गया, यहाँ से market में क्या होना है, इतना बड़ा एक मूव आया। अब ये नेचर है, market का नेचर, उसको समझो कि इतना बड़ा एक मूव आया है, क्या लगता है तुरंत नीचे गिर जाएगा? नहीं, अब ये साइड में रहेगा थोड़ी देर तक। ये नेचर है, आपको काम करते करते समझ में आ जाएगा। ऑब्जर्व करो, इस तरह के लेवल स्टॉक करो, ऑब्जर्व, ऑब्जर्व करो आप। कोई भी आप ये समझ लेना इसके रिजल्ट्स निगेटिव होते ही नहीं हैं, नहीं होंगे निगेटिव। कुछ भी क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो उसको कमेंट बॉक्स में लिख दो, उसका रिप्लाई मिलेगा। काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो वगैरह बनाने में। आपको ये सारी चीज़ें जो भी हमने बताया ना, दो दो लाख तीन तीन लाख रुपये लोग जो फीस लेते हैं वो लोग नहीं बताएंगे। कौन इसमें सब में माथा पच्ची करे। आपको तो डिफेंडर लेनी है, आपको तो लैंड रोवर लेनी है, तो वो डिफेंडर की बात करेगा या फिर इस तरह के price action, ये फलाना वॉल्यूम और तरह तरह की कैंडल के ऊपर डिस्कशन करेगा? ये कौन देखता है? अब बहुत से लोग हमसे ये पूछते हैं कि इतने कम व्यूज़ कैसे हैं आपके। हमारे पास उसके सॉलिड रीजंस हैं। एक है जो दूसरी तरफ को, अ, अ, कह रहा है कि उड़ा दो, इन गिरा दो और ये कर दो, ये फॉर्मूला बन जाएगा, और हम कह रहे हैं कि यार प्रैक्टिस सही आएगा जो आएगा, कोई शॉर्टकट नहीं होता है। तो आप, आपको रियलिटी नहीं समझ में आती, लार्जर देन लाइफ चीज़ें जहाँ पर तीन लाख ढाई लाख रुपए देने के बाद में कोई चीज़ बताई जा रही है ना, वो चीज़ वो वहाँ पर समझ में आता है आपको कि हाँ यहाँ मोटा पैसे देना तो यहाँ बड़ा ज्ञान मिलेगा। एक और एग्जांपल देखिए, पीडीलाइट का चार्ट है, यहाँ पर सपोर्ट्स अपसाइड अपसाइड अपसाइड, वापस देखिए प्राइस आपका लेवल पर आया, अपसाइड अगेन अपसाइड। कल पता है क्या करना, आप प्राइस का अपनी इस वाले लेवल पर आने का वेट करना, यहाँ पर आएगा, जो भी करना हो बाई या फिर सेल, जो करना हो ना इस लेवल से करना, बाकी इधर उधर कुछ मत करना। ये जो support आपने बना लिया ना, यही सब कुछ है। बाकी कितने सारे हमने वीडियोस अपलोड किए ना, उन वीडियोस को देखो, फिबोनाची लगा लो, वॉल्यूम प्रोफाइल लगा लो, कितने मेथड्स आएंगे ट्रेड करने के, मतलब आपको बहुत सारे लेवल्स मिल जाएंगे। ये लीजिए इतने सारे लेवल आपके आगे, कौन से लेवल्स काम करेंगे, कुछ काम नहीं करेगा जिस स्टेज में, या फिर हम अगर ये मान करके चले कि नहीं अभी आप शुरुआती स्टेज में हो, उसमें काम करना ना, तो कोई support या Resistance अभी जो हमने बताया ना, सिर्फ इसके ऊपर मास्टर करो। ये एक्चुअली यहाँ से हम लोग आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। अभी हम ऐसे ही एग्जांपल लेके करके कितने एग्जांपल देखा है ना, दिखाने आएंगे तो शायद ये रात कम पड़ जाएगी हम लोगों के लिए। तो I hope कि सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, और जिस तरह से जो भी चीज़ें अभी हमने बताई हैं इसको आप ट्राई करना, अपने ट्रेड्स में शामिल करो। जो आपका एक रूटीन है कि जिस तरह से हम लोग ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करते हैं, उसमें सब में ये सारी चीज़ें हम धीरे धीरे करके शामिल करो, वो इम्प्रूव होगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट इम्प्रूव होगा। 95% traders जो लोग लूज़ कर रहे हैं उनसे बाहर निकल के आना है ना, आपको क्या करना है, कुछ मतलब कुछ करना नहीं है उसके लिए, उस वाली लिस्ट से बाहर आने के लिए आपको कुछ करना नहीं है। बहुत सारी चीज़ें जो आप कर रहे हो ना, बस उसको बंद कर दो, आप ऑलरेडी वहाँ से दूर निकल के आ जाओगे। रोज़ रोज़ ट्रेड करना बंद कर दो, सेटअप फाइंड करो, अपना एक सेगमेंट फिक्स करो, मन में जब तक लालच है ना, जब तक लालच है आप नहीं काम कर पाओगे। जब तक लालच है काम नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे काम। मन में एक रुपये का भी लालच है ना, यहाँ पर मार देते एक एक लॉट दो लॉट मार देते, यहाँ पर कुछ हज़ार पंद्रह सौ रुपये का प्रॉफिट तो हो ही जाएगा। अगर मन में बिल्कुल भी ये बातें हैं, काम नहीं कर पाओगे आप, छोड़ दो मार्केट। वो हालत होगी आपकी कि आपको कोई संभाल नहीं पाएगा। फोकस सिर्फ और सिर्फ आपको करना है अपने प्रोसेस पर। फोकस आपको सिर्फ और सिर्फ करना है अपनी प्रैक्टिस पर। अपनी कैपेबिलिटी को बढ़ाइए, प्रॉफिट्स ऑटोमेटिक इंक्रीज होते हैं। पाँच हज़ार रुपये की ही ज़रूरत होगी काम करने के लिए, लेकिन यही पाँच हज़ार रुपये से अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करने जाओगे ना तो वो एक दिन भी नहीं चलेंगे। पाँच हज़ार रुपये में हम पूरे महीने आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करा देंगे और पाँच हज़ार रुपये खत्म नहीं होंगे, लास्ट टाइम प्रॉफिट में ही निकलोगे। कैपेबिलिटी रही तो पाँच हज़ार रुपये को ही आप इंक्रीज करके दस बना दोगे। एक रात का नहीं है, मेहनत लगती, समय लगता है, लेकिन पाँच का दस हो जाएगा, दस का पंद्रह होने में टाइम नहीं लगता। शुरुआती स्टेप्स ही महंगे पड़ते हैं। सो थैंक्स एंड अगर मेरी किसी भी बात का आपको बुरा लगा हो तो बुरा लगा हो, क्योंकि कुछ हमने अलग से नहीं बोला है, सारी चीज़ें जो मार्केट की हैं, जो हम रोज़ देख रहे हैं, समझ रहे हैं, वही बोल रहे हैं। अगर आपको बुरा लगा है तो फिर लगता रहे, हमें फ़र्क नहीं पड़ता। So thanks and we will meet again.